नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Solution with Abhi YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में verb से रिलेटेड एक एक्सरसाइज ली है जिसमें मैंने थर्टी क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं। आप लोगों को जरूर बताना है कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, the line blank by Anoop. तो ये सेंटेंस जो है ये पैसिव वॉइस में है और पैसिव वॉइस में जो verb होती है ये वॉज किल्ड हो जाएगा। तो वॉज किल्ड जो है हमारा आंसर हो जाएगा। इसका जो एक्टिव वॉइस है ये पास्ट इंडेफिनिट में रहा होगा, तो इसका जब बनाएंगे पैसिव वॉइस तो ये पास्ट कंटिन्यूस में बदल जाता है। तो इसका जो है ये करेक्ट हो जाएगा बी, इसका जो है वॉज किल्ड, और verb की हमेशा पैसिव वॉइस में थर्ड फॉर्म आती है, ये आप याद रखें। तो वॉज किल्ड इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, did you blank her question mark. तो ये सेंटेंस जो है पास्ट किसमें है, तो ये है पास्ट इंडेफिनिट में। पास्ट इंडेफिनिट में जो है अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो verb की हमेशा फर्स्ट फॉर्म आती है, अगर सेंटेंस इंटेरोगेटिव है तभी verb की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो इसमें जो है ये सेकंड फॉर्म दी है और ये जो है सी ये फर्स्ट फॉर्म है, तो इसका जो आंसर है ये हो जाएगा। ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, I blank college before the bell rang. तो रैंग जो दिया है इसमें ये सेकंड फॉर्म है। जब सेंटेंस में आपको बिफोर मिल जाता है तो शुरुआत वाला सेंटेंस जो है ये होता है पास्ट, पास्ट परफेक्ट में, और जो बाद वाला सेंटेंस होता है ये होता है पास्ट इंडेफिनिट में। तो ये आप याद रखें, ये पास्ट इंडेफिनिट में है तो ये हमारा आंसर सही है। और ये जो शुरुआत वाला सेंटेंस है ये रहेगा किसमें, पास्ट परफेक्ट में। पास्ट परफेक्ट की जो verb है हैड रीच्ड, इसका आंसर हो जाएगा। तो हैड रीच्ड, तो इसमें आंसर हो जाएगा I had reached college before the rang bell, तो हमारा जो है ये आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number four, my father in law blank for Patna next week. तो इसमें जो है ये हो जाएगा, ये लेफ्ट कब लगाते हैं, लेफ्ट जब, जब की, की पास्ट की बात हो, जब, जब भूतकाल की बात हो। लेकिन यहाँ पे तो नेक्स्ट वीक की बात की गई है, मतलब कि अगले हफ्ते, तो अगले हफ्ते की बात की जा रही है, तो यहाँ पे लीव्स हो जाएगा। तो इसका जो है लीव्स हो जाएगा आंसर हमारा। तो ये जो है my father in law leaves for Patna next week हमारा आंसर हो जाएगा, ये हमारा गलत हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number five, the prime minister blank here tomorrow. तो टुमारो मतलब कि कल, मतलब कि आने वाला कल, ठीक है। आने वाला कल के लिए हमेशा जो है ये प्रेजेंट टेंस यूज़ करते हैं, तो इसमें जो है कम्स हो जाएगा, ना कि केम। केम सेकेंड फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म आती है पास्ट इंडेफिनिट में, तो हमारा ये गलत हो जाएगा और कम्स हमारा आंसर हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number six, my father blank up at four o'clock every day. तो एवरी डे की बात की गई है, मतलब डेली। जब एवरी डे या डेली की बात की जाए तो हमेशा आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट लगाना है। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट की जो verb है ये गेट्स हो जाएगी, तो इसमें जो है gets up at four o'clock every day इसका आंसर हो जाएगा। जब सेंटेंस में एवरी डे या डेली की बात की जाए तो हमेशा आपको जो है पास्ट प्रेजेंट इंडेफिनिट लगाना है। प्रेजेंट इंडेफिनिट हमेशा लगाएंगे, आप याद रखें इसको। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, I wish I blank the chief minister of Bihar. तो जब कोरी कल्पना बात की जाए, जैसे मेरी इच्छा है कि मैं बिहार का मतलब मुख्यमंत्री बनूं, तो जब ऐसी शुरुआत में हो I wish और फिर आई हो उसके बाद, तो आई के साथ हमेशा जो है वर चलता है, आप ये याद रखें। जब कोरी कल्पना की बात की जाए तो हमेशा आई के साथ वर आता है और वैसे सिंपल यूज़ में आई के साथ वॉज आता है। तो यहाँ पे कोरी कल्पना की बात की गई है कि, कि मेरी इच्छा है कि मैं बिहार का जो है मुख्यमंत्री बनूं, तो इसमें हमेशा आई के साथ वर चलता है, ये आप कॉन्सेप्ट याद रखें। तो इसका जो है I wish I were the chief minister of Bihar इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eight, when I reach the station the train blank left. तो इसमें हैज़ और हैड आपको भरना है। तो इसमें जो हो जाएगा हमेशा, इसमें इसका मतलब हो जाएगा जब मैं स्टेशन पहुंचा तो ट्रेन जा चुकी थी, तो इसमें जो है हैड हो जाएगा, मतलब कि पास्ट की बात की गई है ना कि प्रेजेंट की। तो यहाँ पे पास्ट की बात हो रही है तो यहाँ पे हैड इसका आंसर हो जाएगा। तो when I reached the station the train had left इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nine, if you blank here I shall teach you. तो इसका जो आंसर है ये हो जाएगा, जब आगे वाले सेंटेंस में फ्यूचर दिया है तो शुरुआत वाले सेंटेंस में हमेशा क्या आता है, ये आता है प्रेजेंट टेंस। तो ये फ्यूचर तो आ ही नहीं सकता है, इफ़ वाले सेंटेंस में कभी फ्यूचर नहीं आ सकता है, ये आप याद रखें। तो इसमें जो है हमेशा प्रेजेंट आएगा जब आगे वाले सेंटेंस में फ्यूचर हो। तो आगे वाले सेंटेंस में फ्यूचर दिया है तो इसमें जो है प्रेजेंट होगा, तो इसमें जो है यू के साथ जो है verb की फर्स्ट फॉर्म आती है, तो इसमें ऐसे एस नहीं आएगा क्योंकि ये प्लूरल है, तो इसमें जो है कम आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number ten, hard work blank success. तो जब सच बात हो, जैसे हार्ड वर्क करेंगे तो सक्सेस आपको ज़रूर मिलेगी, तो हार्ड वर्क ब्रिंग्स जो है हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करें आप। जब कोई सच बात हो या मतलब कि सही बात हो तो उसके लिए यूनिवर्सल ट्रूथ के लिए हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज़ करेंगे। तो इसका जो है ब्रिंग्स हो जाएगा, हार्ड वर्क ब्रिंग्स सक्सेस, मतलब कठिन परिश्रम ही सफलता आपको दिलाएगा, तो इसका जो आंसर ब्रिंग्स हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number 11, if I blank a king I would be happy. इसमें बात की जा रही है अगर मैं या मैं एक राजा बन जाऊं तो मैं बहुत खुशी होऊंगा। तो ऐसा तो नहीं है, ये तो कोरी कल्पना की बात की गई है। अगर मैं राजा होऊंगा तो मैं बहुत खुशी होऊंगा, ऐसा तो बात नहीं है, इसमें कोरी कल्पना की बात की गई है। तो इसमें कोरी कल्पना के लिए आई के साथ हमेशा जो है वर आता है, सिंपल यूज़ के लिए वॉज आता है, लेकिन इसमें सिंपल यूज़ नहीं हुआ है। इसमें वो एक कल्पना कर रहा है कि अगर मैं राजा होता, अगर मैं एक राजा होता तो मैं बहुत खुशी होता। तो इसमें कोरी कल्पना की बात की गई है। कोरी कल्पना के साथ हमेशा आई के साथ वर आता है, ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 12, my brother blank twenty five, twenty five next year. तो इसमें आप याद रखें my brother 25 next year, मतलब अगले साल वो 25 का हो जाएगा my brother. तो इसमें अगले साल की बात की गई है ना, तो अगले साल की मतलब फ्यूचर की बात की गई है। तो फ्यू-, फ्यूचर के लिए हमेशा जो है will be use करेंगे, will be इसका आंसर हो जाएगा my brother will be 25 next year, मतलब कि नेक्स्ट ईयर जो है 25 का मेरा ब्रदर हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है will be answer हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 13, his daughter blank to the zoo every Sunday. तो एवरी संडे की बात की गई है, तो इसमें हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज़ करेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया है जब डेली या कि डेली की बात की जाए या एवरी डे की बात की जाए या एवरी संडे मतलब लगातार की बात की जाए, तो इसमें हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट लगाएंगे। तो इसमें जो है गोज आंसर हो जाएगा हमारा। तो his daughter goes to the zoo every Sunday. अगला जो क्वेश्चन है question number 14, oil blank on water. तो फ्लोटेड होगा या फ्लोट्स होगा? तो यहाँ पे फ्लोट्स होगा, क्योंकि इसमें एक सच बात है कि ऑयल जो है हमेशा पानी के ऊपर तैरता है, तो यहाँ पे फ्लोट होगा जब कोई सच बात हो, क्योंकि ये सच बात है कि अगर तेल आप पानी में डालेंगे तो जो पानी के ऊपर जो है तेल तैरेगा, तैरेगा तो प्रेजेंट इंडेफिनिट आप यूज़ करेंगे, ना कि पास्ट इंडेफिनिट, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 15, the school blank is July every year. तो इन जुलाई एवरी ईयर, क्योंकि जो स्कूल हैं वो हमेशा रीओपन होते हैं, कब? जुलाई एवरी ईयर, जुलाई में होते हैं एवरी ईयर, हर साल जुलाई में खुलते हैं। तो इसका हो जाएगा विल भी नहीं होगा, यहाँ रीओपन होगा। रीओपन्स, रीओपन्स क्यों होगा? क्योंकि ये सच बात है, यूनिवर्सल ट्रूथ है ये। तो यहाँ पे जो है रीओपन्स इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि मैंने आपको बताया है जो सच बात होती है उसके लिए हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे रीओपन्स आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 16, if you blank hard you will, you will succeed. तो इसमें बात की गई है अगर तुम कठिन परिश्रम करोगे तो तुम सफल होगे। तो आगे जो दिया है फ्यूचर दिया है, तो शुरुआत में क्या होगा, ये प्रेजेंट होगा।
तो आई, आई यू के साथ जो है verb की फर्स्ट फॉर्म में एस या एस नहीं आएगा, तो हमारा जो है वर्क आंसर हो जाएगा। और आप ये याद रखें जो इफ़ वाला सेंटेंस है, इफ़ में इसमें कभी फ्यूचर नहीं आता है, तो फ्यूचर कभी नहीं आ सकता है इसमें, तो इसका जो है वर्क आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 17, Newton blank the laws of gravitation. तो यहाँ पे हमेशा जो है पास्ट इंडेफिनिट का यूज़ करेंगे आप। जब किसी ने किसी चीज़ की खोज की है तो उसके लिए हमेशा जो है पास्ट इंडेफिनिट यूज करेंगे। तो यहाँ पे डिस्कवर्ड हो जाएगा हमारा आंसर, ना कि हैड डिस्कवर्ड। तो इसका जो है डिस्कवर्ड आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 18, she blank for a walk every morning. तो एवरी मॉर्निंग की बात की गई है तो हमेशा आप प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज़ करेंगे। तो इसका जो हो जाएगा she goes for a walk every morning. अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, ये है mister U Jha blank a newspaper daily. तो डेली की बात की गई है तो डेली के लिए आप हमेशा जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट यूज करेंगे, तो यहाँ पे रीड्स हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 20, she said that she blank walking for 2 hours. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है ये सेंटेंस जो है इनडायरेक्ट में दिया है, तो इनडायरेक्ट में जो verb आती है ये हमेशा जो है हैड बीन आती है, ना कि हैज़ बीन। जब इसका डायरेक्ट रहा होगा तो ये रहा होगा क्या, हैज़ बीन। तो जब इसको इनडायरेक्ट में बदलेंगे तो कोमा इन्वर्टेड कोमा की जगह दैट आ जाएगा, और जो present indefinite present perfect tense जो है ये पास्ट परफेक्ट में बदल जाता है। तो इसका जो आंसर है हैड बीन आंसर इसका हो जाएगा, हैड बीन इसका आंसर हो जाएगा, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 21, he said that he blank writing a novel. तो इसमें भी जो है हैड बीन हो जाएगा, क्योंकि ये भी जो है इनडायरेक्ट स्पीच में है, इनडायरेक्ट ये है, तो आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 22, my younger brother blank to Mumbai last month. तो लास्ट मंथ, तो इसमें लास्ट मंथ के लिए हमेशा पास्ट इंडेफिनिट यूज करेंगे, तो ऑप्शन जो है इसका वेंट आंसर हो जाएगा, my younger brother went to Mumbai last month. अगला जो क्वेश्चन है question number 23, he blank from fever since last night. तो लास्ट नाइट या लास्ट मंथ की बात की जाए तो हमेशा आपको क्या लगाना है, तो ये हमेशा आपको लगाना है क्या, तो इसमें जो है हैज़ सफर्ड दिया है और हैज़ बीन सफर्ड दिया है, तो इसमें सिंस दिया है, सिंस मतलब टाइम दिया है आपको। जब टाइम आपको दिया हो, सिंस या फॉर दिया हो, तो हमेशा जो है आपको, अ, जैसे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस या परसे-, अ, या, अ, पास्ट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस का यूज़ करना है, तो इसमें जो है हैज़ बीन वाला आंसर हमारा हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 24, I blank working for 2 hours. तो फॉर 2 आवर्स मतलब इसमें भी टाइम दिया है, तो इसमें भी हैज़ बीन हो जाएगा, ना कि एम। जब टाइम दिया हो सिंस फॉर के साथ तो हमेशा आपको हैज़ बीन वाला, have been वाला या हैड बीन वाला ऑप्शन चूज करना है, तो आप ये याद रखें।
अगला जो क्वेश्चन है question number 25, Ajit and Rekha blank to the cinema last night. तो लास्ट नाइट की बात की गई है तो इसमें कोई टाइम नहीं दिया है, तो लास्ट नाइट की जब बात की जाए तो हमेशा आपको पास्ट इंडेफिनिट यूज करना है। तो इसका जो है Ajit and Rekha went to the cinema last night. अगला जो क्वेश्चन है question number 26, the earth blank round the sun. मतलब जो पृथ्वी है ये सूर्य के चारों ओर घूमती है, तो ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। तो यूनिवर्सल ट्रूथ के लिए हमेशा प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज करेंगे। तो इसमें मूव में ई एस जोड़ देंगे, मूव्स हो जाएगा हमारा आंसर, आप इसको याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number 27, all that blank is not gold. तो मतलब हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, तो ये भी एक यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो इसके साथ भी प्रेजेंट इंडेफिनिट का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे ग्लिटर्स इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 28, mister Advani blank to America last month. जब लास्ट मंथ की बात की गई है, कोई सिंस फॉर नहीं दिया है, तो आपको हमेशा जो है पास्ट इंडेफिनिट यूज़ करना है। तो बेंट गो का जो सेकंड फॉर्म होता है ये बेंट होता है, और थर्ड फॉर्म जो है ये गोन होता है, तो इसका जो आंसर है सेकंड फॉर्म, ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 29, Monica and Sonika blank together for a long time. जब इसमें टाइम दिया है फॉर या सिंस के साथ, तो हमेशा आपको हैज़ बीन वाला या हैव बीन वाला या हैड बीन वाला ऑप्शन चूज करना है। तो इसमें जो, अ, ये मोनिका एंड सोनिका ये प्लूरल है, तो इसमें हैव बीन लिविंग इसका आंसर हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है इस वीडियो का लास्ट जो क्वेश्चन है, my uncle blank a year ago. जब एगो की बात की गई है मतलब कि पास्ट की बात की गई है, तो हमेशा आपको पास्ट इंडेफिनिट यूज़ करना है हमेशा, ना कि प्रेजेंट। तो हमारा जो है यहाँ पे डाइड हो जाएगा आंसर। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर चैनल पर पहले बार विजिट किए चैनल को जरूर Subscribe करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए Jai hind, वंदे मातरम।